अंतरिक्ष में जाने के लिए तयार है दुनिया का सबसे बड़ा टेलिस्कोप बरमांट के सुरुवाती पलो को करेगा कैद जेम्स बेब एस्पेस टेलिस्कोप आने वाले समय में अंतरिक्ष से जुड़े रिसर्च के कई आयाम खोलने वाला है ये डार्क एनरजी, गलेक्सी, फॉर्मेशन, तारू का जीवन चक्र आदी कहीं जटिल बिस्यों के बारे में बारी की जानकारी इखटा करेगा इस बिसाल का टेलिस्कोप में कहीं तरह के बिस्यस उपकरनों को लगाया गया है ये लंबी दूरी से सफर करके आ रही इंफाराइट तरंगों को पकरने में भी काबिल होगा कई खगोल विदों का कहना है कि हमारा ब्रहमान काफी तेज गती से फैल रहा है हलाकि आप तक उसकी फैलने की गती का ठीक अंदाजा नहीं लग पाया है कुछ बग्यानिकों के अनुसार ब्रहमान परकास की गती से भी जाधा तेज फैल रहा है उसके मुताविक ब्रहमान के फैलने की वज़़ा डार्क एनरजी है डार्क एनरजी खुद भी एक बहुत बरी पहली है ऐसे में जेम्स बेब टेलिसकोप इन गुतियों को सुलजाने में मील का पत्थल साबित होने वाला है इस टेलिसकोप की सबसे खास बात है कि ये धूल के बादलों के पीछे चुपे तारों को देखने में भी समक्ष होगा इसके अलावा ये लंबी दूरी से तैक करके आ रही बेब लेंथ को भी आसानी से डिडेक्ट कर सकेगा इस टेलिसकोप को हवल का अपग्रेट बर्जन भी कहा जा रहा है इसके अलावा तारों के लाइफ साइकल के बारे में भी काफी कुछ जानने को मिलेगा नासा जेम्स बेव स्पेस टेलिसकोप को 18 दिसंबर 2021 के दिन लॉंच करने का प्लान बना रहा है हवल्स का उत्रा अधिकारी कहा जाने वाला ये टेलिसकोप लॉंच होने के बाद हमें दूर अंतरिक्ष की वो तस्वीरे दिखाने वाला है जिने हमने अब तक नहीं देखा है धन्यवाद